अगर आपको पता चले कि आप
उसके बाद आप
Netanagri के इस सत्र में हम बात करते हैं Jawabdehi की। आपके कुछ सवाल और हमारे कुछ प्रसंग सामने आते हैं, तो आइए देखते हैं आज क्या है पिटारे में। और भाई साहब और बहन जी, ये पूरी तरह से सरप्राइज रहता है, हमारी जनता हमको पहले से दिखाती नहीं कि है क्या। Netanagri दिल को छू जाने वाला शो। सौरभ सर, अगर ये शो मैं दिन भर भी देखता हूं तो पिताजी से डांट सुनने को नहीं मिलती। आपके बोलने की कला अद्भुत, कमाल, मनमोहनी है। सब मिला के स्पीचलेस गुरु छा गए तुम, प्रणाम। सबसे मीठा जहर होता है प्रशंसा का, ये ज्वर की तरह होता है, शनै शनै चढ़ता है और कर देता है दिमाग खराब। ये एक सत्य है। दूसरा सत्य है कि कोई दर्शक जब भाव विभोर होकर आपकी तारीफ करे तो पूरी विनम्रता के साथ करबद्ध होकर प्रणाम कर उसको स्वीकार करें। तो आज दूसरे सत्य का रुख करते हैं। आपने इतनी सारी बातें कही, बहुत बहुत धन्यवाद। इसका श्रेय जाता है मेरी माँ को, जिन्होंने मुझे सबसे पहले कहानियाँ सुनाई। पिता का इंतज़ार करते थे हम दोनों गांव में। उसके बाद श्रेय जाता है मेरे अध्यापकों को, मेरे विद्यालयों को, मेरी यूनिवर्सिटी को, मेरे प्रोफेसर्स को, और श्रेय जाता है मेरे सहकर्मियों को, जिन्होंने मुझे भाषा और विचार को मांझने में मदद की। तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा, सबसे ज़्यादा श्रेय जाता है आपको, क्योंकि जब जब बोला तो आपने कभी आलोचना की, कभी पीठ थपथपाई और ज़रूरी साहस और सबक दिए। और हमको बड़ी खुशी हो रही कि चाचा जी आपको डांटते नहीं हैं। अब तुम इस कार्यक्रम को देखकर राजनीतिक रूप से जागरूक नागरिक बन जाओगे गुरु। Please also bring Awadh Ojha sir on Rangroot. और दूसरा है खान सर का शिष्य, अच्छा ये नाम ही है, खान सर को बुलाइए। प्रॉमिस, दोनों लोगों को बुलाएंगे। अवध ओझा सर को भी, जो कि अपनी पढ़ाने की शैली को लेकर बहुत मकबूल हैं, बहुत प्रसिद्ध हैं, और खान सर को भी। दोनों तक हम आधिकारिक रूप से भी और अनौपचारिक रूप से भी अपना निवेदन भिजवाएंगे और यहाँ भी सार्वजनिक रूप से उनको न्योता भेज रहे हैं। गुरुजी, Lallantop के मंच पर आइए और अपने हिस्से के ज्ञान से हमें समादृत करिए। शिवम ब्लॉग, सौरभ जी, उत्तर प्रदेश चुनाव 2022 में आपने राजा भैया का इंटरव्यू लिया था, तो उस इंटरव्यू में लास्ट में आपने कहा था कि हम आपका इंटरव्यू दोबारा लेंगे बच्चों की शादी के बारे में, वह इंटरव्यू कब लेंगे आप? राजा भैया ने इंटरव्यू के बाद हमसे कहा कि सौरभ जी, ये जो बच्चों की शादी और जाति वाला प्रसंग था, ये थोड़ा सा डिरेल हो गया मामला। उनकी ये राय थी और मैं तब भी उससे इत्तेफाक नहीं रखता था। आप सब जानते हैं हमारे सुधी दर्शक कि मैं जेंडर और जाति के मामले में किस तरह से आग्रही हूँ कि भेद नहीं होना चाहिए। इनफैक्ट मेरी साथी हैं सोनल, वो एक किताब पढ़ रही थी, मैं उनसे झपट के ले आया, उन्होंने पढ़ ली है, उनको तोहफे मिली थी। वो मैं आज फुर्सत की सलाह में आपको रेकमेंड भी करूंगा क्योंकि वो जेंडर के एक ज़रूरी डिस्कोर्स से जुड़ी हुई है। बाकी रघुराज प्रताप सिंह और राजा भैया से दोबारा इंटरव्यू लिया जाएगा जब कोई ऐसा प्रसंग आएगा। फार्मा हिंद, सौरभ सर, मैं अलवर जिले के Siddhivinayak college of science and higher education में बी फार्मा कर रहा हूँ। कॉलेज में बी फार्मा, डी फार्मा सड़सठ सीट, एक प्रिंसिपल और एक जुगाड़ू टीचर से कोर्सेज चला रहे हैं, कृपया इसे अपने द्वारा उठाइए। फार्मा हिंद जी, आपकी आ, मांग दुरुस्त है, पर मेरा सुझाव है कि आप जो इसके लिए उत्तरदायी एजेंसीज हैं उनको शिकायत पहुंचाएं। उसकी वजह बता देता हूं। देखिए, व्यक्तिगत रूप से मैं चाहता हूं, मेरे ट्विटर पे बहुत सारे लोग मैसेजेस भेजते हैं कि हमारे गांव की ज़मीन पे दबंगों ने कब्ज़ा कर लिया है या ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है। हमारे लिए हमारे जो संसाधन है सीमित है, हमारे लिए ये मुमकिन नहीं है कि हम एक कोर्स, एक कॉलेज या इस तरह के जो पर्सनल ग्रीवेंसेस हैं उनको एक जर्नलिस्ट के तौर पर एड्रेस कर पाएँ, अनटिल अनलेस वो किसी बड़े समूह या बड़े मुद्दे को एड्रेस ना कर रहे हो। समस्या के तौर पर मैं इस बात से पूरी तरह सहमत हूँ। देखिए, अभी एक तो बात यह कि ये आपने अपना पक्ष बताया, पत्रकार के तौर पर हमारी ट्रेनिंग होती है कि हम कॉलेज का पक्ष जानें, तो मैं अभी इस समस्या पर नहीं जाऊंगा, पर यह सत्य है कि बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज, और इसीलिए बड़े पैमाने पर मान्यताएं भी रद्द होती हैं, दूसरे एक्शन भी होते हैं, भर्ती कर ली जाती है चीज़ें, लेकिन परमानेंट शिक्षक नहीं होते। और आप तो मुझे पता नहीं इस कॉलेज का स्वरूप प्राइवेट है सरकारी है, बड़ी बड़ी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में भी, स्टेट यूनिवर्सिटीज़ में भी हमने ये चीज़ देखी है कि एडहॉक और गेस्ट टीचर के भरोसे कार्यक्रम चल रहा है। सूर्यवंशी ब्लॉग्स, सर्वप्रथम सौरभ भैया आपका, आपकी Lallantop के परिवार को राजकीय जिला पुस्तकालय मैनपुरी के उन सभी स्टूडेंट्स की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। अरे वाह, आज हमारे पुस्तकालय का सोलर सही हो गया। आपके द्वारा की गई कार्रवाई को प्रशासन द्वारा त्वरित एक्शन में लिया गया, पुस्तकालय का सोलर सही हो गया। सौरभ भैया, आपसे हम सभी स्टूडेंट्स का अनुरोध है, आप एक बार हमारे पुस्तकालय का निरीक्षण करने ज़रूर आएँ। हम सभी छात्र आपको आमंत्रित करते हैं। धन्यवाद। ये संदेश हमारा हासिल है, हम Lallantop वालों का हासिल है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ मैनपुरी ज़िला प्रशासन का कि उन्होंने बच्चों की मांग जो जायज़ थी, ज़रूरी थी, उसको माना। बहुत शुक्रिया। और सूर्यवंशी जी, आपका भी शुक्रिया कि आपने पहले समस्या उठाई और समाधान हो गया तो उसके बारे में भी जागरूक किया। हम निमित्त मात्र हैं, पुस्तकालयों को लेकर मैं अतिरिक्त आग्रही रहता हूँ। एक आदमी या औरत के हाथ में किताब हो, एक घर में किताबों का कमरा हो, एक कमरे में खूब सारे लोग बैठे हों और किताबों में लिखी बातें और उससे इतर बातों पर जिरह कर रहे हो बिना हिंसा किए। एक सार्वजनिक पुस्तकालय हो। आप कल्पना करिए हर गांव में अनिवार्य रूप से एक ओपन एयर थिएटर जैसा सार्वजनिक प्रांगण सा हो, जहां पर संस्कृति के विविध रूप प्रकट हो, कभी नाटक हो रहा हो, कभी लोकगीत हो रहा हो, पुस्तकालय हो, वाचनालय हो, सुबह सवेरे बुजुर्ग जुटें, नौजवान जुटें, बच्चे भी जुटें जब इस, उनका स्कूल नहीं है, अखबार पढ़ें, पत्रिकाएं पढ़ें, किताबें पढ़ें। कितना अद्भुत दृश्य होगा। गांव वाले विधायक से, सांसद से, सरकार से मांग करेंगे, अरे हमारे यहाँ फलाने राइटर की किताबें क्यों नहीं आई, चिनुआ अचीबे की किताबें क्यों नहीं आई, अर्नेस्ट हेमिंग्वे की किताबें क्यों नहीं आई। तो वो कितना अद्भुत दृश्य होगा डेमोक्रेसी के लेवल पर, समाज के लेवल पर। अगर आप कुछ करना चाहते हैं अपने देश के समाज के लिए तो पुस्तकालयों और किताबों किताबों के इस अभियान से खूब जुड़ें और सिर्फ सरकारी इमदाद की बाट न जो है। सूर्या गोष्ठी, सौरभ भैया एमपी से हूँ, छात्र भी एमपी में पीएससी की भर्ती 2018 के बाद नहीं हुई, लाखों विद्यार्थी परेशान हैं, आरक्षण पर लटकी हुई है, सरकार तमाशा देख रही है, सुनवाई की तारीख आती है, एमपी के सॉलिसिटर जनरल गायब रहते हैं, बेरोजगार धरना प्रदर्शन कर चुके हैं, कोई फायदा नहीं, आप ही हमारी कुछ मदद करें, कृपया खबर को चलाएं, एमपी सरकार के कानों में बात पहुंचाएं। आपका अनुज सूर्यकांत गोष्ठी, बीजा डांडी, मंडला, एमपी। सूर्यकांत जी, पिछले Neta nagri में आपकी तरह एक साथी ने हमसे पूछा था स्पोर्ट्स के इंस्टीट्यूशंस में दाखिले के लिए, और मुझे बड़ी खुशी है बताते हुए कि हमारी रंगरूट की जो टीम है, शिक्षा और करियर से जुड़ा Lallantop का जो नया उपक्रम है रंगरूट, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें उसके यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज को, वहाँ पे उस चीज़ को उठाया गया। और मैं अपनी रंगरूट की टीम से यह आग्रह करूँगा, और आप जानते हैं संपादकों का आग्रह लगभग आदेश जैसा होता है, कि मध्य प्रदेश में जो लंबे समय से पीएस पीसीएस की भर्ती नहीं आई है उसको लेकर क्या मसले हैं, सरकार की तरफ से क्या हीला हवाली है, जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, नौजवान तैयारी कर रहे हैं, उनके क्या मसले हैं, इस पर जरूर विस्तार से एक कार्यक्रम बनाएं। दिवाकर आजाद, गुरु आपने हमारे सवाल का जवाब नहीं दिया, करीब पांच साल बाद फिर पूछ रहे हैं, हर वीडियो के एंड में घंटा बजने की आवाज और बोतल के ढक्कन खुलने की आवाज का क्या राज है? देखिए, घंटा बजने के पीछे तो पूरा स्वर, ध्वनि, अनुनाद, नाद का खेल है। हमारे यहां हजारों वर्षों से नाद, नाद का रेजोनेंस का जो विज्ञान है उस पर बहुत विस्तृत ढंग से लिखा गया है। मैं कोशिश करूंगा कि एक अलग से कार्यक्रम बने कि नाद का हमारे मस्तिष्क के तंतुओं पर किस तरह का असर पड़ता है। आपने वो थेरेपी सुनी होगी, ऐसे ऐसे टंग, ऐसे वो लोटा गो, लोटे में गोल गोल घूमता है, फिर बाहर घुमाते रहते हैं, और वो कैसे कामिंग इफेक्ट रखती है। मंदिरों में घंटा टांगने के पीछे भी यही विज्ञान बताया जाता है कि वो जो स्वर उससे उपजता है, जो नाद उपजता है, वो क्या असर करता है। हमको लगता है कि जो हमारे प्रोडक्शन हेड है रजत सेन, उन्होंने इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए वो घंटा बजाया होगा।
अब घंटी तो बजती है, बाकी यूट्यूब पर सब्सक्रिप्शन की तो अगर आपने Lallantop पहली बार देख रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं किया या आपके दोस्तों पड़ोसियों नहीं किया तो वो करवा दीजिए। बोतल वोतल नहीं खुलती है, जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। विवेक यादव, सौरभ सर, मैं बिहार के मधेपुरा जिले का रहने वाला हूं। 19 जुलाई 2021 को सात निश्चय योजना के अंतर्गत बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई किया। अभी एक साल से अधिक हो गया, अभी तक लाभ नहीं मिला। आगे की पढ़ाई करने में दिक्कत आ रही है। आपसे आशा करता हूं आप इस पर जरूर कुछ हेल्प करें, रिप्लाई करें। विवेक जी, एक तो गौरव जी, मधेपुरा के जिला प्रशासन को, जिलाधीश को टैग किया जाए इस वीडियो क्लिप के साथ और ये जाना जाए कि वहाँ पर ये जो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड हैं क्यों नहीं मिल रहे हैं इनको। और मैं ये सुनिश्चित करूंगा कि हमारे रिपोर्टर स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड को लेकर जो समस्याएं हैं उस पर एक विस्तृत रिपोर्ट भी करें। हम कोशिश करेंगे कि या तो इंडिया टुडे हिंदी पत्रिका में या Lallantop पर विस्तार से ये खबर हो। और अगर आप में से और लोगों को भी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड में दिक्कत आ रही है तो वो हमें Rangroot at Lallantop dot com पर मेल करके ज़रूर जानकारी दें। दर्शन यादव सनराइज, सौरभ भाई जी आप लेखपाल पेपर लीक पर भी कुछ वीडियो डालो on main channel paper leak UP week. Darshan ji, जिस दिन ये पेपर लीक हुआ था हमने विस्तार से Lallantop शो में इसको खबर किया था, इस पे खबर की थी और रंगरूट में भी लगातार कवरेज हो रही है। सुमन कुमार, सौर ए सौरभ भैया, अच्छा ए सौरभ भैया पीएम के लिए खड़ा होइए, वोटवा हम लोग दे देंगे। सुमन भाई, सब राजनीति में चले जाएंगे तो आप तक खबरें कौन पहुंचाएगा? फिलहाल हमारा राजनीति में जाने का कोई इरादा नहीं है, अभी हम आप लोगों से संवाद में ही मगन हैं। और सीधे पीएम के लिए क्यों खड़ा करवा रहे हो भैया? विधायकी सांसदी पहले आती है। सही है, अच्छा इनका नाम है सही है। डिग्री तो ऐसे बता रहे हो चिच्चा जैसे आईआईटी से गोल्ड मेडल चापे हो। हमारा JNU पहली बात तो किसी आईआईटी से कम नहीं है, और कम तो हम अपने डीवी कॉलेज को भी नहीं समझते हैं और उसके पहले के विद्यालयों को शिशु मंदिर समेत भी नहीं समझते हैं। तो ये जो तुम गुरु एक हायरार्की यहाँ इस्टेब्लिश कर रहे हो ना कि आईआईटी में नहीं तो तुम्हारे अंदर आ गए उस अंकल के कीटाणु जो रोज़ शाम को आते हैं, नाश्ता धांसते हैं, बुरा महसूस करा के चले जाते हैं। पहली बात तो ये है, ठीक है। दूसरी बात, हम जब जाते हैं आईआईटी में हमको मिलता है भरपूर प्यार और मोहब्बत भी, और हमको वो बुलाते हैं बातें करने के लिए, तो अपना उसी से कोटा कोरम पूरा हो गया। हमारे बहुत सारे आईआईटी के दोस्त हैं, भले लोग होते हैं आईआईटी में पढ़ने वाले, तो ये ज़बरदस्ती का तुम झगड़ा तो लगवाओ नहीं। रही बात गोल्ड मेडल की, तो हम अपने मुंह से क्या बताएं कि हम कितने गोल्ड मेडल जीते हैं। आओ कभी हवेली पे दिखाते हैं तुमको कितने तमगे हमारे नाम के लटके हैं हमारे घर की कील पे हैं। मम्मी पापा बहुत प्राउड फील करते हैं।
एक्चुअली मैं यार जब मैंने <laughs> टॉप किया था तो सर्टिफिकेट मिलता है, इनाम वगैरह मिलता है, गोल्ड मेडल का जब तब चलन नहीं था। धर्म, सौरभ जी आप JNU से पढ़े हैं, आपके अंदर वो JNU वाला कचरा झलकता है आपकी विचारधारा से। JNU भारत तेरे डैश डैश होंगे वही JNU. आप पहली चीज़ सौरभ में भा आता है, भारत वाला भा, और ये जब डॉट डॉट लगाना होता है तो हमेशा ये व्याकरण का नियम है कि तीन डॉट लगाने होते हैं और ये डॉट भी नहीं है। दूसरी चीज़, तीसरी चीज़ वाला होता है, बा नहीं होता है, तो थोड़ा सा वर्तनी की गलतियां सुधारिए, ये भविष्य में और आपके वर्तमान में भी काम आएंगी। दूसरा, JNU वाला कचरा से आपका क्या तात्पर्य मुझे नहीं पता है और आपको कोई अधिकार नहीं है एक इस देश की सबसे शानदार यूनिवर्सिटीज़ में से एक को इस तरीके से भला बुरा कहने का। मुझे लगता है कि आपने व्हाट्सएप और तमाम दूसरे मीडियम पे एक विश्वविद्यालय के बारे में जो कचरा परोसा जाता है वो ज़रूरत से ज़्यादा ग्रहण कर लिया। और वैसे कचरा ज़रूरत से ज़्यादा और कम किसी भी रूप में, किसी भी परिमाण में हानिकारक होता है। कचरा निस्तारित करिए, उससे खाद अच्छी बनेगी, उस खाद को पौधों में इस्तेमाल करिए तो जो पुष्प आएंगे वो आपकी घ्राण शक्ति बढ़ाएंगे, फल आएगा उसका सेवन करिए, उससे आपके शरीर में ऊर्जा आएगी, हो सकता है मस्तिष्क में भी कुछ सही ऊर्जा आए। पॉइंट वन। पॉइंट टू, एक विश्वविद्यालय वो जगह होती है जहाँ पर अलग अलग विचारधाराओं के लोग पढ़ते हैं, पनपते हैं, और यही विश्वविद्यालय की अनिवार्यता होती है। इसीलिए वहाँ से फ्यूचर लीडर निकलते हैं। जैसे हमारे देश की जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारामन, वो JNU से पढ़ के निकली हैं। हमारे देश के विदेश मंत्री एस जयशंकर, वो भी JNU से पढ़ के निकले हैं। हमारे देश का नाम रोशन करने वाले Nobel prize winner Abhijit Banerjee, वो भी JNU से पढ़ के निकले हैं। हमारे देश में जो नीति आयोग से जुड़े रहे हैं अमिताभ कांत, वो भी JNU से पढ़ के निकले हैं। और तो और, जिस Lallantop के कार्यक्रम को देखकर आपने अपने निहायत ही कीमती समय से निकल के ये हमको भला बुरा कहने का वक्त निकाला, उस Lallantop का संस्थापक संपादक सौरभ भी JNU से पढ़ के निकला है। तो JNU अभी आपकी समझ से बाहर की चीज़ है, पढ़िए। और जहाँ तक भारत तेरे वाली बात है, उस वीडियो को लेकर देश की अदालत में विचार चल रहा है। JNU हो या कोई भी जगह हो, यदि वहाँ पर इस देश की एकता या अखंडता को लेकर किसी भी किस्म का खतरा पैदा हो तो इस देश का कानून उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करे। कानून कार्रवाई करेगा, कानून के कस्टोडियन वो कार्रवाई तय करेंगे, भीड़ तय नहीं करेगी। थोड़ा पढ़िए JNU, आएगा शायद समझ में। मैं उम्मीद नहीं खो रहा हूं आपको लेकर, आप भी मत खोइएगा।
सौरभ महाराज, किताब वाला प्रोग्राम से क्या बैर हो गया आपको? आप तो किताब वाला प्रोग्राम लगभग बंद ही कर दिए महाराज। मास्टर क्लास अच्छी पहल है, पर नए के चक्कर में पुराने प्रोग्राम को मत छोड़िए, गुजारिश है आपसे। सौरभ भाई, आपका आदेश बाद में आया, हमने क्रियान्वयन पहले चालू कर दिया। अगले हफ्ते जो किताब वाला आएगा वो आपके सेवक नहीं किया है, थोड़ा पेपर आउट कर देते हैं, ये वाला पेपर आउट ठीक होता है। जगजीत सिंह जी पर वरिष्ठ पत्रकार राजेश बादल जी ने एक बहुत ही भाव प्रवण जीवनी लिखी है, उस पर उनसे विस्तार से बात हुई है, आप ज़रूर देखिएगा। हर बुधवार को नए दर्शकों को बता दें, किताबों पर हमारा कार्यक्रम आता है किताब वाला के नाम से। किताब वाला का पिछला एपिसोड जो है वो हमारी सहयोगी सोनल ने किया था और उसमें जो महात्मा गांधी की पत्नी थी कस्तूरबा बा, उनके ऊपर महात्मा गांधी के ही प्रपौत्र तुषार गांधी ने किताब लिखी है, तो उसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उस किताब वाला का लिंक भी मिल जाएगा। आप भी पूछिए सवाल, क्योंकि Jawabdehi बनती है हमारी आपके प्रति, और जो आप सवाल पूछते हैं उससे हमें खुद को मांझने में, तराशने में मदद मिलती है। आप सवाल पूछते हैं उससे हमें सबक मिलते हैं और मिलता है साहस अपने हिस्से की वस्तुनिष्ठ पत्रकारिता करने का। बाकी तमगे हैं सब तरफ से, वो भी मिलते हैं जो जैसे मिले। तो दिए वस्तु गोविंदम तुभ्यमेव समर्पयेत, हमारे गोविंदम आप हैं, हमारी Jawabdehi आपके प्रति है।